हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है बोझ। सौम्या अपनी दो बहनों और भाई से बड़ी थी। उसने अपने घर में सदा अपनी मम्मी को दादी से झगड़ते देखा। सौम्या के पापा भी अपनी माँ के इकलौते बेटे थे और उनकी चार बहनें थीं। सौम्या की मम्मी का अपनी सासू माँ के साथ व्यवहार अच्छा नहीं था और यही सब देखकर बड़ी हुई सौम्या भी यही सीख गई और ज़्यादा दुखी देखकर सौम्या की दादी को सौम्या की छोटी बुआ अपने घर ले गईं। सौम्या भी शादी योग्य हो गई। अच्छा घर परिवार देखकर मम्मी पापा ने उसकी शादी कर दी। अच्छा घर और अच्छे लोग। सौम्या के पति विवेक के दो भाई और एक बहन थी। सब शादीशुदा थे, बस विवेक ही सबसे छोटा था। ना कोई जिम्मेदारी, ना कोई काम का बोझ। बस विवेक के माता पिता और विवेक। लेकिन सौम्या को तो अपने सास ससुर बोझ लगते थे, जबकि ससुर जी की अच्छी खासी पेंशन थी और जिस घर में रहते थे वो मकान भी उन्होंने ही खरीदा था। फिर भी सौम्या को वो अच्छे नहीं लगते थे और विवेक के बहन भाई भी आते जाते रहते थे। सौम्या फोन पर अपनी मम्मी और बहनों को भी यही कहती, मैं तो फंस गई हूँ, सारी जिम्मेदारी मुझ पर ही है। सास ससुर का बोझ भी मुझे ही उठाना पड़ता है। कोई आज़ादी नहीं, कोई सुख और खुशी नहीं। सासू माँ ने सुन लिया और उन्होंने अपने दूसरे बहू बेटों से बात की तो दोनों बहुएं बोली, माँ जी हमारा घर छोटा था जिसमें तीन परिवार नहीं रह सकते थे, इसलिए हम अलग हुए। ये दोनों घर भी आपके हैं और सदा आपका स्वागत है। आप यहाँ आ जाइए। आप हम पर बोझ नहीं बल्कि हमें खुशी होगी आपके साथ रहने में। विवेक के माता पिता बड़ी बहू के पास चले गए और बहुत खुश थे। पोते पोतियों के साथ खेलते। बहू भी अच्छी थी, खूब सेवा भी होती। फिर भी विवेक की माता जी घर के बहुत से काम करके बहू का हाथ बटाती। जबकि बेटा बहू दोनों मना भी करते। विवेक के पापा भी सुबह सुबह सब्जियां और फल ले आते। दोनों बहुत खुश थे। इधर सौम्या की दोनों बहनों की शादियां हो गईं और भाई भी शादी लायक था। भाई ने लव मैरिज कर ली। सौम्या की मम्मी तो पहले से ही बहुत तेज थी। उसने बहू बेटे पर रौब जमाने की कोशिश की तो बहू ने भी अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए और सास ससुर का जीना दुश्वार कर दिया। सारी जिंदगी सास और पति को अपने हिसाब से चलाने वाली सौम्या की मम्मी की बहू के आगे ना चल सकी। सौम्या के पापा की तो कोई पेंशन भी नहीं थी और घर भी बेटे ने अपनी नौकरी लगने के बाद ही खरीदा था। पहले तो वो किराए के मकान में ही रहते थे। एक दिन ज़्यादा झगड़े के बाद सौम्या की भाभी ने अपने सास ससुर को घर से चले जाने को कहा तो।
उन्होंने सौम्या को सारी बात बताई तो सौम्या बोली, आप मेरे घर आ जाइए। शाम को जब विवेक घर पहुंचा तो अपने सास ससुर को सामान सहित देखकर हैरान हुआ तो सौम्या को सब बताना पड़ा। सौम्या की बात सुनकर विवेक बोला, मेरे तो दो भाई और थे जिन्होंने मेरे माता पिता को संभाल लिया, लेकिन तुम्हारे माता पिता को भी आज ये दिन देखना पड़ा। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम्हारे माता पिता को भी अपने माता पिता ही समझता हूँ। लेकिन एक बार ठंडे दिमाग से सोचो कि क्या सचमुच मेरे माता पिता तुम पर बोझ थे? क्या फर्क है माता पिता में, हैं तो दोनों ही माता पिता, फिर तुम्हें अपने सास ससुर बोझ क्यों लगे? और अगर मेरी सोच भी ऐसी होती तो सोचो फिर बोझ कौन होता? लेकिन मैं इतनी छोटी सोच और तंग दिल का मालिक नहीं। जब तक चाहे मम्मी पापा यहाँ रहें, ये उनका घर है। सौम्या और उसकी माँ के चेहरे की रंगत उड़ गई और मानो जुबान पर ताले पड़ गए। सौम्या के पापा तो बेचारे जब से उनकी शादी हुई थी तब से पहले अपनी माँ और बहनों के सामने शर्मिंदा थे और आज दामाद के सामने, लेकिन सोच रहे थे करनी का फल तो अवश्य मिलता है। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।